नायाब हीरा बनाया है रबने हर किसी को पर चमकता वही है जो तराशने की हस से गुजरता है जीवन में कभी ये मस सोचो कि मुझसे बुरा आदमी मेरे से ज़्यादा सुखी क्यूं है पर ये जरू सोचना कि मेरे से अच्छा आदमी मुझसे ज़्यादा दुखी क्यूं है साप घर पर दिखाई दे तो लोग डंडो से मारते हैं और यदि साम स्विवलिंग पर दिखाई दे तो दूर पिलाते हैं लोग सम्मान आपका नहीं आपके इस्तान और इस्तितिका करते हैं अभीमान की तागत फरिष्टों को भी शैतान बना देती है लेकिन नम्रता भी कम शक्तिशाली नहीं वह साधरन इंसान को फरिष्टा बना देती है प्रभू सुख देना तो बस इतना देना कि जिससे अहेंकार न आए और दुख देना तो बस इतना देना कि जिससे आस्ता न खो जाए सच पोलने से हमेशा तिल साफ रहता है अच्छाई करने से हमेशा मन साफ रहता है मेनत करने से हमेशा दिमाग साफ रहता है सिंदगी में सिर्फ शहदी एक ऐसा है जिसको हजारों सालों के बाद भी खाया जा सकता है और शहद जिसी बोली से सालों सालों तक लोगों के दिल में राज किया जा सकता है अगर केसी परिसीती के लिए आपके पास सही शब्द नहीं तो सिर्फ मुस्करा दीजिए शब्द उल्जा सकते हैं पर मुस्कुराहट हमेशा काम कर जाती है सिर्फ सासों के चलते रहने को ही सिंदगी नहीं कहते आखों में कुछ ख्वाब और दिल में कुछ उम्मीद होना भी जरूई मीठा जूट बोलने से अच्छा है कड़वा सच बोला जाए इससे आपको सच्चे दुश्मिन जरूर मिलेंगे लेकिन जूटे दोस्त नहीं मिलेंगे आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे दोस्तों दूसरे वीडियो में तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखना हमेशा हस्ते मुस्कुराते रहना